IPL 2020 शुरू होने वाला है और हर फैन अपनी पसंदिदा टीम के बारे में जानना चाहता है IPL शुरू होने में अब मातर एक दिन रह गया है और इसी बीच सभी टीमें इस सीजन में बहतर परफॉर्म करने के लिए और चैंपियन बनने की उमीद से अपनी तयारियां जोरो शुरों से कर रही है ऐसे में राजस्थान रॉयल्स के टीम भी कोई पीछे नहीं है टीम में शांदार खिलाडियों का तालमेल है एक तरफ जहां युवा खिलाडियों को टीम में जगा मिली है तो वहीं एक्सपिरियंस्ट खिलाडियों को भी मौका दिया गया है इसी बीच राजस्थान रॉयल्स की टीम के होसले को और मजबूती मिल गई जब टीम के कई विदेशी खिलाडे टीम के साथ जुड़ गए है असल में राजस्थान की टीम में जौस बटलर, स्टीव स्मिथ, जौफरा आर्चर और बें स्टोक्स काफी एहम भूमी का निभाते हैं और हाली में ऑस्ट्रेलिया ने इंगलेंड का दौरा किया जहां उसने तीन टी-20 और तीन वंडे मैचेस खेले हैं अस्ट्रेलिया के टीम से स्टीव स्मिथ और इंगलेंड की टीम से जौस बटलर, बें स्टोक्स और जौफरा आर्चर हैं ये चारों खिलाडी अपने देश के लिए खेल रहे थे और सिरीज खत्म होते ही भारतिये क्रिकेट लीग में अपनी फ्रेंचाइजी राजस्थान रोयल्स को जौइन कर चुके हैं ये चारों खिलाडी राजस्थान के कहम पहलू हैं और टीम को काफी मजबूती देते हैं अगर बात करें राजस्थान के संभावित 11 खिलाडियों की तो उसमें यही वो चार खिलाडी हैं जो विदेशी खिलाडियों की जगा ले सकते हैं हाला कि बैन स्टोक्स कुछ नीजी कारणों की वज़े से शायद टीम से ना जुर सकें और उनकी जगा टीम में दक्षन अफरिका के ताबर तोड बल्लेबास डेविड मिलर ले सकते हैं हाल ही में टीम के इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट पर प्राक्टिस सेशन के कई सारे पोस्ट डाले गए जहां खिलाडी पूरे जोश में सीजन शुरू करने की तयारी कर रहे हैं रॉबिन उथपपा, जेदेवुनाद कट, यशशवी जैसवाल, संजू सैमसन, रॉबिन उथपपा समेत कई खिलाडी हैं जो इस सीजन में राजस्थान रोयल्स की तरफ से खेलेंगे और टीम को मजबूती भी देंगे ऐसे में जोश बटलर, स्टीव स्मित और जोफरा आर्चर का टीम के साथ जुर्णा, खिलाडियों और मैनेजमेंट का होसला बढ़ाएगा आपको बता दें कि राजस्थान रोयल्स की टीम की कमान भी ऑस्ट्रेलिया एक खिलाड़ी स्टीव स्मित के हाथों में है इसके पहले, 2019 में स्टीव स्मित अपनी फ्रेंचाइजी पूने सूपर जाइंट्स को अपनी कप्तानी में फाइनल तक का सफर तैंकरा चुके हैं क्या आप पर भी बर्पा है जाल साजी का कहर? सपने तूटे आपके, न घर के, न घाट के देखिए लूट घर हर रात साड़े नौ बजे फिकरा आपकी